अगर आपकी pen drive corrupt हो गई है और आपको उसको fix करना है तो मैं आज आपको उसको fix करने की trick बताता हूँ इसके लिए आप अपनी pen drive को अपनी PC लैप्टॉफ से connect कर लो इसके बाद आप इस search option में चले जाओ और CMD type करो और इस command prompt को admin mode में open कर लो अब आप यहाँ पर search करो disk part और enter press कर दो अब आप यहाँ पर type करो list space disk और उसके बाद फिर से enter press कर दो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी 28GB की pen drive यहाँ पर दिख रही है तो इसके लिए मुझे disk 1 select करना पड़ेगा आपके case में यह disk name change हो सकता है इसके बाद आप simply select command को type करके enter press कर दो इसके बाद आप type करो clean और enter press कर दो अब आप इस last command को चलाके enter press कर दो अब इसके बाद आपके सामने एक format window open होगी जिसमें आप simply start button पर click करके अपनी pen drive को format कर सकते हो और finally आपकी pen drive यह आपके file manager में शोग होने लगेगी तो definitely इस ट्रिक को try करो और अगर वीडियो पसांद रहा तो follow या subscribe करना मत बूलना